हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल वायानेट हेल्थ मैं हूँ आपके साथ भव्या तो आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको बताऊंगी होम रेमेडीज फॉर रिंग वाम रिंग वाम जिसे हिंदी में हम दाद या खुजली के नाम से भी जानते हैं अगर आपके शरीर में भी आपको लाल दाग दिखाई देते हैं और उन पर काफी जादा इचिंग होती है तो आपको इन घरे लूप चार को ट्राय करना चाहिए इससे आपके शरी के दाद और खुचली हमेशा के लिए गायब हो जाएगी ये एक ऐसा वाइरल फंगल लसन का अर्क आपके शरीर के दाद और खुचली को दूर करने के लिए काफी अच्छा घरे लूप चार है तो आपको लसन की छोटी छोटी कलियों को छील कर अपने दाद वाले निशान पर रख देना है फिर कुछ दिनों में आप देखेंगे कि आपका दाद जल्दी ही भ और आपकी बोडी पर जो खुजली होती है वो भी दूर हो जाएगी टिप नामबर 2 नारियल का तेल नारियल का तेल आपके शरीर के दाद को खतम करने के लिए काफी अच्छा घरेलू उपचार है तो आपको डेली नारियल के तेल से अपनी शरीर की मालिश करनी है या फिर जहाँ पर भी दात का निशान है वहाँ पर आप नारियल का तेल लगा सकते हैं इसको लगाने से आपका दात जड़ से खतम हो जाता है टिप नमबर थ्री राई के दाने राई के दाने जिसे इंगलिश में हम मस्टर्ड सीड्स के नाम से भी जानते हैं छोटे छोटे दिखने वाले राई के दाने आपके शरी के दात को खतम करने के लिए काफी साहयक होते हैं तो आपको आदे घंटे राई के दानों को पानी के अंदर भिगो कर रखना है फिर इसका आप पेस्ट पना कर अपनी दात वाली जगा पर लगा लें इससे आपका दाज जल्दी ही भर जाता है टिप नामबर 4 एलोवीरा जेल एलोवीरा जेल आपके शरीर के हर फंगल इंफेक्शन को दूर करने के लिए काफी उपियोगी होता है तो अगर आपको भी दाज जैसी बिमारी है तो आपको एलोवीरा जेल को अपने शरीर पर लगाना चाहिए इससे आपके शरीर को ठंड़क पहुचती है और आपके शरीर के दाग और निशान भी गायब हो जाते हैं आप चाहे तो एलोवीरा जेल को रात भर अपने दाग पर लगा कर भी सो सकते हैं इससे सुबा उठकर आपका दाद हलका हो जाएगा तो यह सब थी home remedies for ring warm अगर आपको भी दाद जैसी खुजली होती है या फिर दाद आपके शडीर पर है तो आपको इन घरे लूप चार को करना चाहिए तो आज की इस health video में इतना ही ऐसी ही और healthy videos देखने के लिए हमारे चैनल वायानेट health को subscribe कीजिए Till then eat healthy and stay fit. Thank you